हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। आप सभी को नमस्कार। यहाँ पर सत्तानवे हज़ार नए शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया को जल्द शुरू किया जाए, ऐसा बयान सपा के मंत्री जो हैं, सपा की मंत्री रही हैं, उनके द्वारा ट्वीट किया गया है। आप लोगों को मैं बता दूँ, यहाँ पर जब तक यूपी टीईटी 2020 की परीक्षा नहीं हो जाती है तब तक शिक्षक भर्ती भी आना अभी संभव नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अभी एटलीस्ट नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है, ऑनलाइन फॉर्म भरवाए जा सकते हैं, यूपी टीईटी को लेकर के बात की जाए या फिर शिक्षक भर्ती को लेकर के बात की जाए तो जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी जो है वो दिल्ली गवर्नमेंट ने किस तरीके से अभी उन्होंने क्या किया है, ऐसे में कि ऑनलाइन फॉर्म अभी लेने में भी, आवेदन लेने में एक महीना टाइम लगेगा, तो ऐसा यूपी गवर्नमेंट कर सकती है। लेकिन फ़िलहाल के लिए यूपी गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी एक ऑफिशियल, एक आधिकारिक इन्फॉर्मेशन यूपी टीईटी को लेकर के, यहाँ तक आप ये समझ रहे होंगे, ये आप जान गए होंगे अब तक, या इन्फॉर्मेशन में आपने देखा ही होगा कि जो परीक्षा है आपकी वो फ़िलहाल के लिए स्थगित कर दी गई है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जो ट्वीट किया गया है तो आप अच्छी तरीके से देख पा रहे होंगे, सत्तानवे हज़ार नए शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया तुरंत आरंभ करे उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। और आप देख पा रहे होंगे 16 मई 2021 को ट्वीट किया गया तीन बजकर नौ मिनट पर शाम को। तो ये चीज़ ध्यान देने की ज़रूरत है, एटलीस्ट नोटिफिकेशन जारी करके ऑनलाइन फॉर्म तो भरवाए जा ही सकते हैं। डेली शाम को सात बजे दस के दम में एमसीक्यूज़ होते हैं लाइव, तो आप शाम को आज भी आइएगा, विज्ञान के एमसीक्यूज़ होंगे जिनको लेकर के आज हम बात करेंगे। Unacademy Plus को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही। Thanks for watching.